शनिवार को ज्ञानपुर क्षेत्र के जोरई स्थित भाजपा जिला कार्यालय पर भदोही के सांसद रमेश चंद्र बिंद औराई विधायक दीनानाथ भास्कर एवं भाजपा के जिलाध्यक्ष दीपक मिश्रा ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की। नेताओं ने कहा कि 75 वर्ष की अपेक्षा 10 सालों में भाजपा सरकार ने अधिक विकास किया है। दो तक भारत विकसित देश के रूप में उभरेगा और 2024 लोकसभा चुनाव के बाद दुनिया में भारत तीसरी अर्थव्यवस्था के रूप में जानी जाएगी। भारतीय जनता पार्टी जिला कार्यालय पर आज जिला अध्यक्ष दीपक मिश्रा ने कहा कि भाजपा चुनावी संकल्प पर घोषणा करेगी, जिसके लिए लोगों से राय एकत्रित कर उनकी राय के अनुसार ही चुनावी संकल्प पत्र की घोषणा होगा, जिसका अभियान जनपद में शुरू कर दिया गया है। लोगों की राय विभिन्न तरीकों से एकत्रित की जाएगी। सांसद रमेश चंद्र बिंद ने कहा कि सदियों में जो काम नहीं हुआ, वो आज भाजपा सरकार ने किया। अन्य सरकारें सिर्फ 75 साल तक जनता को लूटने का काम किया एवं हर योजना में घोटाला ही घोटाला देखने को मिला, किंतु भाजपा सरकार ने सिर्फ विकास किया है, जिसका परिणाम है कि 2024 के लोकसभा चुनाव में तीसरी बार सरकार बनने जा रही है। विधायक औराई दीनानाथ भास्कर ने कहा कि भाजपा गठबंधन की सरकार 100 वर्षों में देश और प्रदेश में काफ़ी विकास किया और जो पूर्ववर्ती सरकार के 75 साल की तुलना में काफ़ी है। उन्होंने कहा कि मोदी सरकार ने तीन तलाक कानून, नागरिक संशोधन कानून, संसद भवन का निर्माण, राम मंदिर का निर्माण करके लोगों के आस्था को मजबूत किया। उन्होंने कहा 370, 35 ए को हटाकर मोदी सरकार ने ऐतिहासिक काम किया एवं चंद्रमा पर पहुंचकर देश दुनिया में अपना नाम रोशन किया। विधायक भास्कर ने कहा कि महात्मा गांधी के बाद देश को स्वच्छ और सुंदर बनाने की बात किसी ने की है तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने। उन्होंने कहा कि 2024 लोकसभा चुनाव जीतकर एक बार फिर नरेंद्र मोदी के हाथों में देश की कमान दी जाएगी और दुनिया में भारत तीसरी अर्थव्यवस्था के रूप में जाना जाएगा। स्ट्रीट बज़ के लिए भदोही से नितेश श्रीवास्तव की रिपोर्ट।
देखिए, सबसे पहले सभी प्रेस के हमारे बंधुओं को सादर नमस्कार। और भारतीय जनता पार्टी ने चुनाव के समय में जो चुनावी संकल्प पत्र है, उसको ध्यान में रखकर आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित किया गया है। भाजपा कैसे संकल्प पत्र लोगों के विचारों से बनाती है, कैसे हम इस कार्यक्रम को करेंगे, इन्हीं सब विषयों के साथ आज ये प्रेस कॉन्फ्रेंस का आयोजन किया गया है। भाजपा के संकल्प पत्र के लिए पार्टी एक करोड़ से ज़्यादा लोगों से उनके सुझाव एकत्रित करेगी और उसी के आधार पर संकल्प पत्र तैयार होगा। ये अभियान शुरू भी हो गया है। पहले चरण में 26 से 29 फरवरी का समय था जिसमें राष्ट्रीय कार्यशाला 26 फरवरी को दिल्ली में आयोजित की गई। फिर उसी दिन राष्ट्रीय लॉन्च कार्यक्रम किया गया और सैंतीस प्रदेश में ये लॉन्चिंग कार्यक्रम 27 से 28 फरवरी के बीच में हुआ प्रदेश स्तर पर और एक हज़ार जिला लॉन्च कार्यक्रम 28 और 29 फरवरी को देश भर में हुआ। और दूसरे चरण में विकसित भारत कोहॉर्ट मिलन एवं संवाद कार्यक्रम।
जैसा कि आप सबको मालूम है कि अभी पूर्व में केंद्रीय नेतृत्व के तत्वाधान में भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अधिवेशन दिल्ली बुलाया गया था। वो कार्यक्रम रखा गया था, दो दिवसीय का कार्यक्रम था। उसी कार्यक्रम के दौरान आज प्रत्येक पार्टी मुख्यालय में प्रेस वार्ता का कार्यक्रम रखा गया है। अभी संगठन के माध्यम से माननीय जिलाध्यक्ष जी ने आप सबको बताने का काम किया है। विकसित भारत संकल्प यात्रा के कार्यक्रम में जैसा कि आप सबको पता है कि देश के लोकप्रिय प्रधानमंत्री आदरणीय नरेंद्र मोदी जी, प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ जी, जैसा कि आप जान रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में हमारी सरकार चल रही है। विकसित भारत संकल्प यात्रा का कार्यक्रम हुआ है। निश्चित रूप से हम सब कह सकते हैं कि विकास का काम जो संकल्प 2047 तक लिया गया है, निश्चित रूप से सफल होगा। आज गांव में चले जाइए तो गांव में निश्चित रूप से जहां से शुरुआत करेंगे विकास, चाहे प्रधानमंत्री आवास का मामला हो, चाहे शौचालय का मामला हो, चाहे वृद्धा पेंशन का मामला हो, चाहे विकलांग, चाहे गैस कनेक्शन, चाहे आप जिस मुद्दे पे, चाहे पेयजल की बात कर लीजिए, गांव में सब टंकी, यानी कहने का मतलब विकसित विकास के रूप में निश्चित रूप से काम हुआ है। जैसा कि आप जानते हैं कि जब 2019 में ए, सरकार बनी थी तो आप लोगों ने देखा कि 2019 में सरकार ने जो निर्णय लिया था, वो निर्णय जो सदियों से जो काम नहीं हो पा रहे थे उसको विधेयक में ला करके काम हुआ। चाहे।
दिया गया है। ओबीसी कमीशन को संवैधानिक दर्जा हमारी सरकार ने दिया है। दस प्रतिशत गरीब सवर्ण समाज के नौजवानों को नौकरियों में आरक्षण दिया गया है। वन रैंक वन पेंशन लागू किया है हमारे भारत सरकार ने। और चौधरी चरण सिंह जी, कर्पूरी ठाकुर साहब, लाल कृष्ण आडवाणी साहब, पी वी नरसिम्हा राव साहब के साथ साथ M एम एस स्वामीनाथन जो कृषि वैज्ञानिक थे, उनको भी भारत रत्न की उपाधि दे करके ये प्रमाणित किया है कि भारतीय जनता पार्टी की सरकार और उनकी इसकी कैबिनेट जो है जात से ऊपर उठ करके, पार्टी से ऊपर उठ करके, सभी लोगों को ध्यान में रख करके जो है भारत रत्न का दर्जा दिया गया है, जो अब तक की सरकारों ने ऐसा नहीं किया था। साथियों, हर गांव में पंचायत भवन बनाना, आंगनबाड़ी केंद्र बनाना, पंचायत सहायिका नियुक्त करना, प्राथमिक विद्यालयों का आमूलचूल परिवर्तन करना, हर छोटी छोटी समस्याओं को लेकर के सरकार ने उसका निराकरण करना और यह विश्वास पैदा करना कि आने वाले जो है 2047 तक हम विकासशील भारत को विकसित भारत बनाने का काम करेंगे और 10 साल के अंदर भारत की दुनिया में पाँचवें नंबर की आर्थिक स्थिति हुई है। आने वाला आ, समाज से हम कहना चाहते हैं, आने वाले वक्त में हमारा समाज श्रद्धेय प्रधानमंत्री जी का साथ देगा। तीसरी बार इस देश के आ, की बागडोर श्रद्धेय नरेंद्र मोदी जी के हाथों में जाएगी और दुनिया में भारत तीसरी आर्थिक ताकत बनकर के उभरेगी। और जो है ऐसा ड्रोन विकसित किया हमारे वैज्ञानिकों ने, दुनिया में बहुत सारे देश हैं, लगभग 200 कंट्री हैं, और 200 कंट्री में जो ड्रोन बनाया गया है वह ड्रोन जाता है, दुश्मन पर हमला करता है और ड्रोन वहीं ध्वस्त हो जाता है। लेकिन हमारा जो ड्रोन है भारत का, ऐसा वैज्ञानिकों ने बनाया कि ड्रोन जाता है, हमला करता है और ड्रोन वापस आ जाता है। ऐसा भारत को महारत हासिल हुआ है वैज्ञानिकों के जरिए। इसलिए आने वाले दिनों में हमें 2047 तक विकसित राष्ट्र बनाना है और दुनिया में तीसरे नंबर की आर्थिक ताकत बनाना है। इसलिए हम आवाम से आप लोगों के माध्यम से यह अनुरोध करना चाहते हैं कि जिस तरीके से यहाँ पर पिछले बार लोकसभा में, पार्लियामेंट में हमारी पार्टी के सांसद को जिता करके और नरेंद्र मोदी साहब के हाथ को मजबूत किया है जनता ने, उसी तरह से पुनः आने वाले दिनों में हमारे सांसद को जिता करके माननीय नरेंद्र मोदी जी के हाथों को हम लोग मजबूत करेंगे और तीसरी बार उनको देश की सियासत को उनके हाथ में देंगे, जिससे हम विश्व गुरु के तरफ अपने देश को बढ़ा सकें। इसी के साथ धन्यवाद। अगर कोई साथी कुछ पूछना चाहता है तो पूछ सकता है।